So hi everyone, this is Shashank Bajpai और स्वागत करता हूं आपका अपने इस लाइव क्लास में। ठीक है, तो हम लोग क्या देख रहे थे, हम लोग ने पहला chapter chemical reaction and equation complete कर लिया था। उसके बाद फिर हमने एसिड बेसिस एंड सॉल्ट को पढ़ा और उसके बाद अब हम लोग यहाँ पर क्या पढ़ने वाले हैं, यहाँ पर हम लोग पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही interesting chapter, that is metal and non metal. ठीक है, तो ये वीडियो मेरा बनाने का बिल्कुल ही मन नहीं था, क्योंकि जो पिछली लाइव क्लास में आपका आप लोगों का जो रिस्पांस आया है, जो आप लोग वहाँ पर अपनी अटेंडेंस नहीं दे रहे थे, ठीक है, वो बहुत ही बुरा था। आप लोगों का जो रिस्पांस था उस क्लास में वो बहुत ही ख़राब था। लेकिन क्या करूँ, मैं आपका भाई हूँ ना, मुझे आपकी फ्यूचर की फ़िक्र है, इसलिए ये वीडियो मैंने बनाना ज़्यादा सही समझा। ठीक है, तो लाइव क्लास में आइए। लाइव क्लास में आने का फ़ायदा ये रहेगा कि आप वहाँ पर कुछ ना कुछ सीखेंगे ज़रूर। ठीक है, और वहाँ पर आपके तुरंत ही डाउट का आंसर बताया जाता है। तो इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाइव क्लास में कह कहें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइव क्लास में प्रेजेंट हों। ठीक है, तो आइए इस चैप्टर को समझते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में, जिसका नाम है मेटल एंड नॉन मेटल। ठीक है, तो इस चैप्टर के पहले हम लोग थ्योरी देखते हैं और थ्योरी में हम लोग जैसे कि पहले वीडियो में देख चुके हैं कि हम लोग क्या डिस्कस करते हैं, हम लोग NCERT को लाइन बाय लाइन डिस्कस करते हैं, क्योंकि जो बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वो डायरेक्ट NCERT पर ही बेस्ड रहते हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर में हमें क्या बताया गया, इस चैप्टर का पहले देख लेते हैं नाम क्या है। इस चैप्टर का नाम है METALS AND NON METAL, धातु एवं अधातु। ठीक है, तो in class ninth you have learn about various elements. ठीक है, तो अगर आपको कोई डाउट है तो आप तुरंत ही कमेंट करिए, मैं सबके कमेंट देख रहा हूँ और सबके कमेंट का तुरंत ही आंसर देने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, अगर आपको कोई भी और प्रॉब्लम है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर वहां पर हमारा व्हाट्सएप नंबर ले सकते हैं और आप हमें पर्सनल डाउट्स अपने भेज सकते हैं। ठीक है, अगर हम आपके लिए इतना स्टैंड कर रहे हैं तो आप इतना तो कर ही सकते हैं कि कम से कम लाइव क्लास, पूरी लाइव क्लास तो ज़रूर ही देखें। ठीक है, बहुत बच्चे आते हैं सिर्फ अपनी अटेंडेंस लगाकर चले जाते हैं, ऐसा नहीं करना है ना, पूरी लाइव क्लास देखिए, वहाँ से कुछ अच्छा सीखिए। ठीक है, क्योंकि जो केमिस्ट्री है आप उसे रट नहीं सकते, कब तक नहीं रट सकते, जब तक आपको वो पूरी समझ में नहीं आ जाएगी। ठीक है, और देखिए मैं भी आपके साथ इतना स्टैंड कर रहा हूँ, NCERT को लाइन बाय लाइन पढ़ा रहा हूँ। आप यूट्यूब पर सर्च करके देख लीजिए कि अगर कोई भी ऐसा टीचर हो जिसने NCERT को लाइन बाय लाइन पढ़ाया हो तो आप मुझे बताइए, नहीं मिलेगा आपको, कोई ऐसा टीचर ही नहीं मिलेगा ना। तो मैं आपके साथ इतना स्टैंड कर रहा हूँ तो आप भी तो इतना कर सकते हैं कि कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, ताकि वो लोग भी लाइव क्लास में आ सकें और कुछ अच्छा गेन कर सकते हैं। टाइम को वेस्ट नहीं करेंगे। ठीक है, हम लोग फिर इस वीडियो को भी दो ही लेक्चर में डिस्कस करेंगे, तो इस मेटल एंड नॉन मेटल का ये पहला वीडियो होगा। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग क्या देखते हैं, इस वीडियो में हम लोग कुछ जो मेटल और नॉन मेटल के जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं और जो बोर्ड में क्वेश्चन बन सकते हैं उन्हें ही डिस्कस करने वाले हैं।
ठीक है, तो इस चैप्टर में हमें क्या बताया गया, in class ninth you have learn about various elements. तो आपने क्लास नाइन्थ में डिफरेंट टाइप्स के एलिमेंट्स के बारे में पढ़ा होगा, जैसे hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron etcetera ना, बहुत सारे एलिमेंट्स के बारे में आपने पढ़ा होगा। You have seen that elements can be classified as metal और नॉन मेटल। और फिर आपने पढ़ा होगा कि कुछ एलिमेंट्स को हम किस कैटेगरी पर डिफ्रेंशिएट करते हैं कि वो मेटल है या non metal on their on their property. उनके प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पर हम उन्हें क्लासीफाइड करते हैं कि वो कैसे हैं, वो मेटल हैं या नॉन मेटल। ठीक है, लाइव क्लास है, कमेंट करते रहिए, कमेंट आपके रुकने नहीं चाहिए। ठीक है, जिससे मुझे एक कॉन्फिडेंस मिलता है कि हाँ बच्चे क्लास में पढ़ रहे हैं, उन्हें डाउट हो रहे हैं, इससे मतलब वो कॉन्सेप्ट को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक, कमेंट आपके रुकने नहीं चाहिए। Think of some uses of metal and non metal in your daily life. ठीक है, तो आपके दिमाग में तुरंत यहाँ पर आ जाना चाहिए कि क्या ये जो मेटल है और ये नॉन मेटल है क्या डेल, हमारी डेली लाइफ से रिलेट करते हैं। ठीक है, what properties did you think of while categorizing elements as metal and non metal. ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि हम वो कौन सी प्रॉपर्टीज़ को एज अ बेस मानेंगे कि हम किसी एलिमेंट को मेटल या नॉन मेटल के बेसिस पर उसे कैटेगराइज कर दें। ठीक है, उनकी कौन सी प्रॉपर्टीज़ होंगी। ठीक है, अभी मैं कुछ ऐड नहीं कर रहा हूँ, जो NCERT में लिखा है वही बता रहा हूँ। ठीक है, अभी मैं ज़्यादा ब्रीफ में डिस्कस नहीं करूँगा। ठीक है, अगर आप इसे इस वीडियो को पूरा पढ़ लेते हैं तो मेरा ये दावा है कि आपको NCERT बुक छूने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, सब क्वेश्चन यहीं से मिल जाएंगे, सब कुछ मैंने बताया है, ना ही कुछ ऐड किया है ना ही कुछ रिमूव किया है। ठीक है, टोटल NCERT ये वीडियो बेस्ड रहेगा। ठीक है, उसके बाद फिर हमें कुछ जो मेटल या नॉन मेटल हैं उनकी हमें फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया गया। ठीक है, जो मेटल है या नॉन मेटल है उनकी क्या, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया गया। ठीक है, जो मेटल है या जो नॉन मेटल है उनकी हमें क्या बताया गया, उन्हें उनकी हमें फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया गया। ठीक है, आगे बताते हैं the easiest way to start grouping substance it by comparing physical activities. तो जो ईजीएस्ट वे है, जो ईजीएस्ट वे है वो क्या है, वो क्या है कि हम उनकी ग्रुपिंग कर दें किस टाइप पे, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे हम उनकी ग्रुपिंग कर दें। Let us study this with the help of the following activities. For activities three point one to three point six collect samples of the following metals. ठीक है, तो ये एक्टिविटी को बेस्ड को थ्योरी है, यहाँ पर आपको जो बताया गया वो सब आप ऐसे नहीं ऑब्टेन कर सकते। ये सब आपको कहाँ मिलेंगे, ये सब चीज़ें आपको लैब में मिलेंगे। ठीक है, लेकिन पढ़ लीजिए। ठीक है, कुछ आपको थोड़ा बहुत समझ में आ सकता है। ठीक है, तो इसमें क्या बताया गया है कि थ्री पॉइंट वन से थ्री पॉइंट सिक्स तक जो सब्सटेंस आपको बताए गए, जो सैंपल बताए गए, उन्हें आप कलेक्ट कीजिए। कौन से कौन से मेटल आपको बताए गए, वो बताए गए iron, copper, aluminium, magnesium, sodium, lead, zinc and other metals that is easily available. ठीक है, इसी तरह के मेटल जो कि ईजिली अवेलेबल हों।
ठीक है, तो आपको दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए कि भाई आयरन का क्या फार्मूला होगा, आयरन का क्या फार्मूला होगा, क्या वैलेंसी होगी। ठीक है, तो आयरन का फार्मूला क्या होगा, आयरन का फार्मूला होगा एफ ई। कॉपर का कॉपर का फार्मूला क्या होगा, सी you. Aluminium का ए एल, मैग्नीशियम का एम जी, सोडियम का एन। इसी तरह लेड का पी बी, जिंक का Z N and any other metal that is easily available, और इसी तरह के और मेटल जो कि हमें ईजिली अवेलेबल हो जाए। ठीक है, तो आगे देखते हैं metals in the pure state having shiny surface. तो यहाँ पर आपके लिए एक बढ़िया सा क्वेश्चन बन के तैयार हो गया। बढ़िया सा क्वेश्चन क्या बन के तैयार हो गया कि उन मेटल को क्या कहते हैं, उन मेटल को क्या कहते हैं जिनका शाइनिंग सरफेस होता है। ठीक है, तो उन मेटल्स को क्या कहते हैं जिनका शाइनिंग सरफेस होता है, तो उन उनकी इस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं, उनकी इस प्रॉपर्टी को कहते हैं मेटेलिक लस्चर। ठीक है, तो कहते हैं वो मेटल बहुत ज़्यादा लस्चरस है। ठीक है, मतलब उसकी जो शाइनिंग सरफेस है, जो वो मेटल की सरफेस है वो क्या है, वो बहुत ज़्यादा शाइन कर रही है, वो शाइनिंग सरफेस है ना। जो मेटल की शाइनिंग सरफेस है वही उसकी क्वालिटी और जो उसकी प्राइस है उसको डिफाइन करता है ना, वही डिसाइड करता है कि इसका मेटल का प्राइस क्या होगा। ठीक है, जैसे कि गोल्ड है, तो हमें क्या बता दिया गया भाई कि गोल्ड इतना ज़्यादा महंगा क्यों है, गोल्ड और आयरन की जो प्राइस है, जो कॉस्ट है वो इक्वल क्यों नहीं है, क्योंकि जो गोल्ड है, जो गोल्ड है उसके पास कौन सी प्रॉपर्टी है, उसके पास प्रॉपर्टी है मेटेलिक लस्चर की, उसका सरफेस कैसा है, शाइनी सरफेस है। ठीक है, तो यहाँ से मैं आपको एक एक बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर अभी भी आपको कोई ऐसी बात है जो समझ में नहीं आ रही है या कोई भी प्रॉब्लम है तो आप तुरंत कमेंट करें। ठीक है, उसके बाद फिर एक आपको एक्टिविटी बताई गई, एक्टिविटी थ्री पॉइंट टू। ठीक है, तो एक्टिविटी को हम लोग यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। उसके बाद फिर आपको एक्टिविटी थ्री बताई गई है। ठीक है, उसके बाद इसमें आपको क्या बताया गया है, you will find that some metals can be beaten into thin sheet. उसके बाद फिर आपको बताया गया कि कुछ भाई ऐसे भी मेटल हैं, कुछ ऐसे भी मेटल हैं जिनको हम किस में बीट कर सकते हैं, जिनको हम थिन सीट में बीट कर सकते हैं। जिनको हम क्या कर सकते हैं, जिनको अगर हम बीट करें, बीट मतलब पीटना, अगर हम उनको हैमरिंग करें, उन पर हैमर अप्लाई करें तो वो कैसे टूट जाएंगे, वो थिन सीट में बीट हो जाएंगे। ठीक है, थिन शीट्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। This property is called malleability, malleable. ठीक है, वो कैसे हो जाएंगे, वो मेलेबल हो जाएंगे ना। ठीक है, did you know that gold and silver are the most malleable metals. तो ठीक है, यहाँ पर आपके लिए एक मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो गया। एक मार्क्स का क्वेश्चन क्या बन सकता है, एक क्वेश्चन, एक मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है कि name the most malleable metals. ठीक है, तो gold and silver are the most malleable metal. यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन बनने की संभावना है वो मैं पहले ही आपको बता देता हूँ, आपको सतर्क कर देता हूँ कि भाई यहाँ पर क्वेश्चन बनने की संभावना है। ठीक है, तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर अभी तुरंत ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो ये बेल आइकन है, ये जो बेल आइकन है इसे तुरंत ही दबा दीजिए ताकि जो हमारे वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप पा सकें। ठीक है, जो लाइव क्लास है उसके बारे में जो न्यूज़ रहती है, जो नोटिफिकेशन रहती है वो आपको सबसे पहले पता चल जाए। ठीक है, उसके बाद फिर आगे आपको एक्टिविटी थ्री पॉइंट फोर बताया गया। उसके बाद फिर आपको बताया गया the ability of metal that to be drawn into the wires is called ductility. अगर हम किसी भी मेटल्स को वायर के थ्रू वायर के अंदर डालते हैं तो उसकी इस प्रॉपर्टी को उसकी इस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहते हैं, उसकी इस प्रॉपर्टी को हम लोग कहते हैं डक्टिलिटी। उसकी इस प्रॉपर्टी को हम लोग कहते हैं डक्टिलिटी, ठीक है। उसकी इस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहते हैं, डक्टिलिटी कहते हैं, ठीक है। तो भाई आपके दिमाग में तुरंत एक अच्छा सा क्वेश्चन बन के तैयार आ जाना चाहिए कि भाई सबसे ज़्यादा डक्टाइल मेटल कौन सा होगा। तो सबसे ज़्यादा डक्टाइल मेटल आपको ये बताया गया कि gold is the most ductile metal. Gold क्या है, गोल्ड मोस्ट डक्टाइल मेटल है। गोल्ड क्या है, गोल्ड मोस्ट डक्टाइल मेटल है। You will be surprise to know that, ठीक है, यहाँ पर आपको एक फैक्ट बताया गया। देखिए जो फैक्ट होते हैं, अभी आपने पहले चैप्टर में पढ़ा था, सबसे पहली लाइन जो थी कि बताया गया था फैक्ट्स are not science. जो तथ्य होते हैं वो विज्ञान नहीं होते हैं ना, जो तथ्य होते हैं वो विज्ञान नहीं होते हैं। मार्टिन एच फिशर ने आपको बताया था कि जो तथ्य होते हैं वो विज्ञान नहीं होते। अर्थात जो अगर आप तथ्य को याद कर लें, ठीक है, अगर आप तथ्यों को याद कर लें तो इसका अर्थ ये नहीं कि आपको विज्ञान आ गया, ठीक है। अब हम उसकी बात नहीं करेंगे, उसकी बात हम लोग नहीं करेंगे। आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है। आगे हम लोग को बताया गया है, ठीक है, आगे हम लोग को बताया गया है you will be surprised to know that a wire of two kilometre length can be drawn from one gram of gold. अगर आपको वन ग्राम ऑफ गोल्ड मिल जाए, अगर आपको वन ग्राम ऑफ गोल्ड मिल जाए तो आप इससे कितना टू किलोमीटर लंबा वायर बना सकते हैं। इससे आप क्या कर सकते हैं, टू किलोमीटर लंबा वायर बना सकते हैं। इसी इसकी इसी प्रॉपर्टी के कारण इसकी इसी प्रॉपर्टी के कारण इसे मोस्ट डक्टाइल मेटल का रूप दे दिया गया, मोस्ट डक्टाइल मेटल का दर्जा दे दीजिए गया दे दिया गया। You will be surprise to know that a wire of about two kilometre length can be drawn from one gram of gold, जो कि अभी हमने आपको बताया। It is because of their malleability and ductility that metals can be given different shapes according to their needs, ठीक है। तो ये किसके कारण होता है, ये इसलिए होता है कि हम जो मेटल्स हैं जो मेटल्स हैं उनको हम क्या कर सकते हैं, मैलिएबिलिटी और डक्टिलिटी की प्रॉपर्टी के हिसाब से हम उनको अपने नीड्स के हिसाब से उनका जो शेप है वो डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको हम अपनी नीड के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। Can you name some metals that are use for making cooking vessels, ठीक है। तो क्या आप बता सकते हैं जो खाना बनाने वाले बर्तन होते हैं, जो खाना बनाने वाले बर्तन होते हैं वो किस मेटल से बने रहते हैं, ठीक है। तो आपके दिमाग में तुरंत यहाँ पर आ जाना चाहिए कि जो कुकिंग वेसल हैं वो हमें किस तरह के चाहिए, हमारी नीड क्या है, ठीक है। तो हमारी नीड क्या है, हमारी नीड है कि भाई वो कंडक्टर अच्छा हो, वो हीट का कंडक्टर कैसा हो, वो जो सब्सटेंस हो, जो हम मेटल ले वो हीट का बहुत अच्छा कंडक्टर हो और ईजिली क्लीन हो जाए, बस यही दो प्रॉपर्टी हमें चाहिए, ठीक है। Do you know why these metals are use for making vessels, तो क्या आपको पता है कि हम लोग कौन से मेटल्स को यूज़ करते हैं ठीक है, let us do the following activity to find out answer. ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी के थ्रू बताया गया। आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया। The above activity shows that metals are good conductor and high melting point. ठीक है, तो आगे बताया गया इस एक्टिविटी में आपको बताया गया कि जो मेटल्स होते हैं जो मेटल्स होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत ही अच्छे कंडक्टर होते हैं। किसके, हीट के कंडक्टर होते हैं। और जो इनका मेल्टिंग पॉइंट है वो क्या होता है, देखिए मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए हम metals are good conductor of heat. ठीक है, मेटल्स कैसे होने चाहिए, जो हम मेटल्स ले कुकिंग वेसल के लिए वो बहुत ही अच्छे कंडक्टर होने चाहिए और मेल्टिंग पॉइंट हाई होना चाहिए। और जो मेल्टिंग पॉइंट है जो मेल्टिंग पॉइंट है वो क्या हो, वो हाई हो। अब आपके दिमाग में तुरंत ही क्वेश्चन आ जाना चाहिए कि भाई उसके हमें मेल्टिंग पॉइंट हाई क्यों चाहिए। तो इसका आंसर ये होगा कि हमें उसका मेल्टिंग पॉइंट इसलिए हाई होना चाहिए क्योंकि मान लीजिए हमने उसे गैस पर चढ़ाया और उसका मेल्टिंग पॉइंट है बहुत ही ज़्यादा लो, तो थोड़ी देर बाद गर्म होने के बाद वो क्या होगा, वो मेल्ट हो जाएगा ना। तो हमें ऐसा नहीं चाहिए, हम चाहते हैं कि वो मेल्ट ना हो। ठीक है, तो इसीलिए हमने उसकी दो प्रॉपर्टीज़ को ले लिया। दो प्रॉपर्टीज़ हमने कौन सी ली, दो प्रॉपर्टीज़ हमने ली कि वो बहुत ही अच्छा गुड कंडक्टर हो और उसका जो मेल्टिंग पॉइंट हो वो बहुत ही ज़्यादा हो। The best conductor of heat and heat are silver and lead. ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए एक फिर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनकर तैयार हो गया है कि name name any two best conductor of heat. यहाँ मैं इलेक्ट्रिसिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, name any two best conductor of heat. Heat को हम किससे डिनोट करते हैं, हीट को हम लोग डेल्टा से डिनोट करते हैं। याद होगा मैंने पहले वीडियो में डिस्कस किया था, ऐसे कुछ सिंबल बनता है डेल्टा का ना, ऐसे ट्रायंगल की तरह। ठीक है, ट्रायंगल से नाम याद आ गया तो आपको पता होना चाहिए कि हम लोग इसी यूट्यूब चैनल पर ट्रायंगल को पूरा डिस्कस कर चुके हैं एक ही वीडियो में। ठीक है, जो कि किसी ने नहीं किया। एक वीडियो में ट्रायंगल को पूरा पढ़ पाना एक बहुत ही बड़ा टास्क था, लेकिन हमने ये भी कर दिखाया। ठीक है, तो आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया। The best conductor of heat are silver and copper, lead and mercury are comparatively poor conductor of heat. तो फिर यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन बनकर तैयार हो गया कि name any two comparatively poor conductors of heat, lead and mercury. ठीक है, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि लेड का सिंबल क्या होगा। लेड का सिंबल होगा पीबी और मरकरी का मरकरी का सिंबल क्या होगा, मरकरी का सिंबल होगा एच जी। ठीक है, मरकरी का सिंबल क्या होगा, मरकरी का सिंबल होगा एच जी, मरकरी का सिंबल होगा एच जी। ठीक है, याद कर लीजिए क्योंकि ये आगे आपको बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। ठीक है, किसका सिंबल है, ये है मरकरी का। ठीक है, स्पेस कम होने की वजह से पूरा नहीं लिख पा रहे हैं, एच जी सिंबल है मरकरी का। ठीक है, अगर आपको और कोई प्रॉब्लम है या डाउट है तो आप हमें कमेंट करिए, हम आपके कमेंट देख रहे हैं और कमेंट का आंसर कमेंट में ही दे रहे हैं। Do metals also conduct electricity, तो क्या यहाँ पर एक क्वेश्चन उठ के आ गया कि भाई मेटल्स क्या कंडक्ट करेंगे इलेक्ट्रिसिटी को। तो हमने सेकंड चैप्टर में पढ़ा है कि कोई कोई सब्सटेंस कब कोई सब्सटेंस कब इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, कोई सब्सटेंस कब इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, तो जब उसमें आयंस का फ्लो होगा। जब उसमें क्या होगा, जब उसमें आयंस का फ्लो होगा तो गिवन सब्सटेंस कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। वो सब्सटेंस क्या करेगा, वो सब्सटेंस कंडक्ट करेगा, क्या कंडक्ट करेगा, इलेक्ट्रिसिटी को। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी बता गई बता दी गई। देखिए एक बैटरी है, दो क्लिप दी हुई हैं, एक स्विच दिया गया है और एक बल्ब दिया गया है। तो यहाँ पर आपको सिंबल्स जो बताए गए, जो सिंबल्स बताए गए आपको दिमाग में तुरंत ये याद हो जाने चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये यहाँ पर इम्पॉर्टेंट नहीं है, ये यहाँ पर इम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप फिजिक्स में जाएंगे, फिजिक्स में जो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है अगर आप उसे पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको ये सिंबल मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग ये कह सकते हैं कि जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो ये आपस में क्या है, लिंक्ड है, इंटरकनेक्टेड है। अगर आप किसी भी चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो बहुत ही अच्छे से पढ़ें, क्योंकि वो आगे आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा, उसके कुछ कॉन्सेप्ट आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाएंगे। ठीक है, तो आगे देखते हैं, टाइम को वेस्ट नहीं करेंगे। ठीक है, बहुत बड़ा चैप्टर है, आराम से पढ़ेंगे, जल्दी नहीं करेंगे। ठीक है, और आप पूरा वीडियो जरूर देखें। You must have seen that the wires that carry current in your homes have a coating of polyvinyl chloride. अगर आपने पहला दूसरा वीडियो नहीं देखा है एसिड बेस एंड सॉल्ट का तो देखिए, मैंने उसमें एक जगह लिखा था पीवीसी, मैंने तुरंत ही आपको उसका फॉर्मूला बताया और बताया कि वो पीवीसी होता क्या है। ठीक है, तो आपके दिमाग में तुरंत ये आ जाना चाहिए कि भाई मुझे पता पक्का होगा, मैंने पढ़ा ज़रूर होगा कहीं ना, तो मैंने थर्ड चैप्टर में पढ़ा था, सेकंड चैप्टर में मिला, वही आपको बता दिया, मैंने कुछ नया नहीं किया। ठीक है, तो इसी तरह आपको भी हर चीज़ को बता पकड़ना होगा कि कोई चीज़ कहीं मिल रही है, कोई नया टर्म मिल रहा है, तो आपके तुरंत दिमाग में आ जाना चाहिए कि हो सकता है कि अगले चैप्टर में हमें मिल जाए ना, सेम टू सेम मिल जाए, कुछ नया नहीं मिलेगा। ठीक है, तो देखते हैं क्या बताया गया है। You have must seen that the wires that carry current in our homes have a coating of polyvinyl chloride. ठीक है, पीवीसी की लेयर होती है, पीवीसी की कोटिंग होती है किस पर, जो वायर्स होते हैं हमारे हाउसेस पर, जो वायर्स होते हैं हमारे हाउसेस पर किस लिए होते हैं, जो करंट को कैरी करते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर हमें बताया गया why are electric wires coated with such substance. तो हमें बताया गया कि जो इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं वे वो किस लिए इस तरह के सब्सटेंस से कोटेड होते हैं। What happens when metals strike a hard surface. ठीक है, तो आप किसी भी मेटल को ले लीजिए, किसी हार्ड सरफेस पर स्ट्राइक कराइए तो आपको क्या मिलेगा। ठीक है, तो ये आपके दिमाग में एक तो कॉमन सा एग्जाम्पल याद आना आ जाना चाहिए कि जब हम स्कूल्स में देखते हैं, स्कूल्स में क्या देखते हैं कि जब हमारी बेल रिंग होती है तो क्या एक आवाज़ प्रोड्यूस होती है ना, एक साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो आपके दिमाग पे तुरंत ये आ जाना चाहिए। ठीक है, what happens when metal strike a hard surface, do they produce a sound. तो हाँ बिल्कुल भाई प्रोड्यूस करेंगे साउंड, हमने देखा है स्कूलों में। The metal that produce a sound on striking a hard surface are said to be a sonorous. तो उसकी इस कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी को, उसकी इस कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी को हम क्या बोलेंगे, उसकी इस कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी को हम सोनोरस बोलेंगे।
ठीक है, तो हमें क्या बताया गया, हमें सबसे पहले बताया गया मैलिएबल। तो a metal which can be beaten into thin sheet is called malleable. ठीक है, और मेटल्स की ऐसी प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं, ऐसी प्रॉपर्टी को हम लोग मैलिएबिलिटी बोलते हैं। उसके बाद फिर हमें बताया गया कि डक्टिलिटी क्या होता है, the the metallic property in which the metal can be drawn into wires या thin wires is called ductility. ठीक है, उसके बाद आपको बताया गया कि अगर हम एक ग्राम गोल्ड को लेंगे तो हम उससे कितना टू किलोमीटर लंबा वायर बना सकते हैं, और जो जो गोल्ड है ये मोस्ट डक्टाइल मेटल होता है। ठीक है, वहीं आपको फिर बताया गया कि the metals that produce a sound on striking a hard surface are said to be a sonorous. ठीक है, और मेटल की इस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहेंगे, sonority. Can you now say why school bells are made of metals. ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताया गया can you now say why school bells are of metals. जो स्कूल बेल्स होती हैं जो स्कूल बेल्स होती हैं वो मेटल से क्यों बनी रहती हैं। तो आपको भाई पता है, अभी आप अभी हमने आपको बताया तो किस लिए होती है, due to their property of sonorous या सोनोरिटी प्रॉपर्टी की वजह से। ठीक है, तो उसके बाद फिर आपको थोड़ा सा नॉन मेटल के बारे में बता दिया गया। ठीक है, in the previous class you have learn that there are few non metals as compare to metal. उसके बाद आपको बताया गया कि अगर हम अगर हम पीरियोडिक टेबल को लेते हैं तो उसमें हमें क्या किस तरह के एलिमेंट्स मिलेंगे, उसमें या तो हमें मिलेंगे मेटल्स या तो नॉन मेटल्स या तो फिर मेटेलॉइड, इन्हीं तीन में से मिलेंगे। ठीक है, उसके बाद जो मेटेलॉइड होते हैं वो क्या होते हैं, वो मेटल और नॉन मेटल के कम कंबाइंड फॉर्म होते हैं, वो दोनों प्रॉपर्टी को कंडक्ट करेंगे। ठीक है, वो दोनों प्रॉपर्टीज़ को शो करेंगे, कौन, मेटलॉइड। ठीक है, तो उसका डिस्कशन अभी नहीं, उसका डिस्कशन हम लोग किस में करेंगे, उसका डिस्कशन हम लोग लास्ट चैप्टर में करेंगे, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, जिसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं पीरियोडिक टेबल के बारे में कि पीरियोडिक टेबल बनी कैसे, किसने सबसे पहले बनाया, फिर किसने इसमें बहुत सारे न्यू इन्वेंशन किए, इसमें क्या नया ऐड किया, क्या रिमूव किया, ठीक है, उसके ड्रॉबैक क्या थे, तो वहाँ पर हम लोग बहुत अच्छे से वो सब पढ़ने वाले हैं, वहाँ पर अभी नहीं डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर में हमें क्या आगे बताया गया देखते हैं, नॉन मेटल्स के बारे में बताया गया। In the previous class you have learn that there are few non metals as compare to metal. जो मेटल्स के कंपेयर में अगर हम देखें तो नॉन मेटल्स क्या हैं, बहुत ही कम है। Some of the examples of non metal are carbon, sulphur, iodine, oxygen, hydrogen etcetera. जो यहाँ पर आपको बताया गया हाइड्रोजन ना, जो हाइड्रोजन बताया गया ये अभी एक अपवाद है, इसे अभी हम लोग ये बता नहीं पाए हैं, इसे अभी हम लोग ये बता नहीं पाए हैं कि ये मेटल है या नॉन मेटल है। ठीक है, क्योंकि ये वन इलेक्ट्रॉन को डोनेट भी कर सकता है और वन इलेक्ट्रॉन को गेन भी कर सकता है ना, तो इसके अंदर दोनों प्रॉपर्टी हैं, तो इसलिए अभी हम इसको बता नहीं सकते, ये एक अपवाद है, एक्सेप्शन है। The non metals are either solid or gas except bromine which is liquid. तो आपके तुरंत दिमाग में क्वेश्चन आ जाना चाहिए कि भाई यहाँ पर ये क्वेश्चन बन सकता है। क्या क्वेश्चन बन सकता है? Name the non metal which is liquid in state. तो एक अकेला ही ऐसा नॉन मेटल है, ब्रोमीन है, बी are minus one, जिसकी वैलेंसी होती है माइनस वन, सिंबल होता है B R minus one, valency होती है ना। तो ये सब आपको हर एलिमेंट के बारे में ये सब पता होना चाहिए ना। In the previous class you have learn that there are very few non metals as compare to metal. Some of the examples of non metal are carbon, sulphur, iodine, oxygen, hydrogen etcetera. The non metals are either solid or gas gases except bromine which is liquid. Bromine कैसा होता है? ब्रोमीन का जो फिजिकल स्टेट होता है वो क्या होता है? वो लिक्विड होता है, ठीक है। उसके बाद फिर आगे आपको बताया गया do non metals also have physical physical property similar to that of metal, let us find that. तो क्या आपको बताया गया कि क्या जो नॉन मेटल्स होती हैं उनकी भी फिजिकल प्रॉपर्टी सिमिलर होती हैं जैसे मेटल की। तो भाई ये हम ऐसे नहीं कह सकते ना, इसीलिए हमें कुछ एक्टिविटी बता दी गई और आप उसे परफॉर्म करें, उसे क्या करें, उसे आप परफॉर्म करें, ठीक है। तो आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है। Compile your observation regarding metal and non metal in table three point one. ठीक है, तो आपको कोई एलिमेंट बताया गया, उसका आपको सिंबल बताया गया, उसका आपको टाइप ऑफ सरफेस बताया गया, ठीक है, हार्डनेस, मैलिएबिलिटी, डक्टिल डक्टिलिटी। उसके बाद फिर आपको बताया गया कि क्या वो हीट को कंडक्ट करेगा या नहीं करेगा ना, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। उसके बाद फिर आपको बताना चाहिए सोनोरिटी, ठीक है। उसके बाद फिर आपके दिमाग में तुरंत ये क्वेश्चन आ जाना चाहिए कि अगर हमने किसी ऐसे सब्सटेंस को लिया जो मेटल होगा, जो मेटल होगा, ठीक है, तो उसकी जो सरफेस होगी वो क्या होगी, वो स्ट्रांग होगी, उसकी जो हार्डनेस होगी क्या होगी, वो भी बहुत ज़्यादा होगी, मैलिएबिलिटी क्या होगी, वो मैलिएबल होगा, डक्टाइल होगा, ठीक है, हीट को और इलेक्ट्रिसिटी को दोनों को कंडक्ट करेगा और सोनोरिटी को भी कंडक्ट, सोनोरिटी प्रॉपर्टी भी वो शो करेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमने जिंक को ले लिया, ठीक है, हमने क्या ले लिया, हमने ले लिया जिंक, ठीक है, जेड एन सिंबल होगा, ठीक है, तो एलिमेंट है जिंक, इसका जो सिंबल है वो है जेड एन। उसके बाद जो इसके टाइप ऑफ सरफेस है, टाइप ऑफ सरफेस क्या होगी, हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, हार्ड भी हो, मैलिएबल भी हो, डक्टाइल भी हो, हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों को कंडक्ट करे और सोनोरिटी की प्रॉपर्टी भी शो करे, ठीक है। तो ये सब आपको बताना है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा बड़ा कोई कॉन्सेप्ट है नहीं, ठीक है। उसके बाद फिर आपको बताया गया on the basis of the observation recorded in table three point one discuss the general physical properties of metal and non metal in the class, ठीक है। डिस्कशन की बात बताई गई, you must have concluded that we can not group elements according to their physical properties alone. उसके बाद आपको बताया गया कि हम किसी भी मेटल या किसी भी एलिमेंट या किसी भी नॉन मेटल को किसके बेसिस पर, उसकी फिजिकल बेसिस पर, सिर्फ और सिर्फ फिजिकल बेसिस के सिर्फ और सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पर हम उसको कैटेगराइज नहीं कर सकते हैं। As there are many exception, क्योंकि बहुत सारे अपवाद हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो आपको बताया गया, यहाँ पर जो आपको बताया गया मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। जो ये सब पॉइंट आपको बताए गए ये क्या है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या बताया गया, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपको बताया गया जो ये पॉइंट है इसमें आपको बताया गया all metal except mercury exist as solid at room temperature, ठीक है। तो ये एक नंबर वाले क्वेश्चन है, कितने, एक मार्क्स, वन मार्क्स के जो ये क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। All metal except mercury exist as solid at room temperature, ठीक है। तो ये आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। In activity three point five you have observe that that metals have higher melting point, ठीक है, higher melting point, but gallium and cesium have very low melting point. These two metals will melt if you keep them on your palm. अगर आप इन्हें अपनी हथेली पर रखते हैं तो ये easily melt हो जाती हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि जो इनका मेल्टिंग पॉइंट है वो हमारी नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से बहुत ही ज़्यादा कम है। हमारी नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से क्या है, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत ही कम है, ठीक है, इसीलिए आराम से मेल्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन बन सकते हैं, ये क्वेश्चन बनने ही वाले हैं, आप ये मान के चलिए कि ये क्वेश्चन बनने ही वाले हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं, they the these two metals will, ठीक है, ये हम लोग देख चुके हैं। अगला पॉइंट, सेकंड पॉइंट हमें क्या बताया गया, iodine is a non metal but it is lustrous. Iodine एक ऐसा नॉन मेटल है, आयोडीन एक ऐसा नॉन मेटल है, लस्चरस हो, लस्चरस होता है, मतलब जो इसकी सरफेस होती है वो कैसी होती है, शाइनी होती है, शाइनिंग सरफेस। उसके बाद फिर थर्ड पॉइंट में आपको बताया गया carbon is the non metal that can exist in different forms. Carbon एक ऐसा मेटल है जो कि बहुत सारे डिफरेंट फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। Each form is called an allotrope, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए एक फिर से क्वेश्चन बन के तैयार हो गया कि what are allotropes of carbon, या कार्बन्स के एलोट्रोप को क्या कहते हैं। तो carbon exist in different forms and that forms are called allotropes of carbon, ठीक है। तो उसमें आपको पूछा जा सकता है कि name any two allotropes of carbon, तो क्या होगा, diamond an allotrope of carbon is the hardest natural substance known, ठीक है। तो अभी तक अभी तक जो हमारी यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस बताया गया है, अभी तक जो हमारी यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस बताया गया है वो क्या है, वो है डायमंड, ठीक है। दोस्तों क्या आपको पता है? अगर नहीं पता तो आज ही जान लीजिए। Known and has a very high melting point, और जो इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है क्या है, बहुत ही ज़्यादा हाई होता है। Graphite another allotrope of carbon is the conductor of electricity. उसका इसके बाद जो कार्बन का एक अलग एलोट्रोप बताया गया है, एक दूसरा एलोट्रोप बताया गया है, that is graphite. ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए एक अच्छा सा क्वेश्चन बन के तैयार हो गया कि name any two allotropes of carbon. ठीक है, तो क्या आंसर होगा, ग्रेफाइट और डायमंड। ठीक है, अगर आपको अभी भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट सेशन में जाकर तुरंत ही कमेंट करें। लाइव क्लास चल रही है लेकिन हम तब भी आपके कमेंट्स का आंसर देते रहेंगे। ठीक है, और क्लास को आधी से छोड़ेंगे नहीं। ठीक है, चाहे जो हो जाए क्लास पूरी देखेंगे, उसके बाद फिर हम लोग N C E R T read कर लेंगे एक बार फिर से। Alkali metals lithium, sodium, potassium. ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए तुरंत ही क्वेश्चन बन जाना चाहिए कि एल्कली मेटल्स क्या होते हैं, कोई दो या तीन एल्कली मेटल्स के एग्जाम्पल बताइए। ठीक है, तो तुरंत बन जाना चाहिए। क्या बनेगा यहाँ पर, बनेगा यहाँ पर क्या बताया जाएगा, यहाँ पर आपको बताया जाएगा alkali metals lithium, sodium, potassium are so soft that they can be cut with a knife. क्या आपको पता है कि अगर हम सोडियम, पोटेशियम, लिथियम को नाइफ से कट करना चाहें, नाइफ से क्या करना चाहें, कट करना चाहें, तो आसानी से कट कर सकते हैं। ठीक है, they have low densities, और जो इनकी डेंसिटी होती है वो क्या होती है, बहुत ही कम होती है, एंड लो मेल्टिंग पॉइंट। ठीक है, इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि अगर हमने सोडियम को ऐसे रख दिया, ठीक है, सोडियम को ऐसे रख दिया तो ये क्या हो जाएगा, ये एक वोलेटाइल सब्सटेंस है, बहुत ही ज़्यादा आसानी से उड़ जाएगा। और यहाँ पर एक चीज़ और हो सकता है कि सोडियम जो है, जब सोडियम ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट कर जाए, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट कर सकता है और हो सकता है कि ये ब्लास्ट कर जाए। ठीक है, ये सब आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अभी आ, आगे आप रिएक्शन की मैकेनिज्म पढ़ेंगे, केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, तो वहाँ पर आपको ये सब बताया जाएगा। ठीक है, तो आगे देखते हैं, elements can be more clearly classified as metal and non metal on the basis of their chemical properties. ठीक है, तो जो अभी हमने प्रीवियस पढ़ा, जो हमने प्रीवियस पढ़ा उससे एक क्वेश्चन बहुत ही अच्छा बन सकता है। तीन मार्क्स का क्या क्वेश्चन बन सकता है कि जो मेटल्स और नॉन मेटल के बीच में आप डिफ्रेंशिएट करिए on their basis of physical properties. ठीक है, तो वहाँ पर आप बता देंगे सोनोरिटी की प्रॉपर्टी बता देंगे कि इसमें होता है इसमें नहीं होता, और एग्जाम्पल के थ्रू आप वो सब कर लेंगे। ठीक है, आगे एक्टिविटी बताई गई थ्री पॉइंट एट, एक्टिविटी को हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है। Most non metal produce acidic oxide, most non metals produce acidic oxide. ठीक है, तो हमने सेकंड लेक्चर में जो हमारा सेकंड चैप्टर था एसिड बेसिस एंड सॉल्ट, जो उसका फर्स्ट वीडियो था, हम लोग उसमें इसको डिस्कस कर चुके हैं कि जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं, जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो कैसे बेसिक नेचर के होते हैं, और जो एसिड के ऑक्साइड होते हैं वो क्या होते हैं, बेसिक नेचर के। वो जो नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो कैसे होते हैं, एसिडिक ऑक्साइड होते हैं। ठीक, उनका जो नेचर नेचर होता है वो क्या होता है, एसिडिक होता है when dissolve in water. On the other hand most metal give rise to basic oxide, और जो मेटल का ऑक्साइड होता है वो क्या क्या देता है, वो बेसिक ऑक्साइड देता है। You will be learning more about this metal oxide in the next session. ठीक है, नेक्स्ट सेक्शन में आप इसके बारे में ज़्यादा अच्छे से पढ़ेंगे।
ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए दो क्वेश्चन बताए गए हैं, आप इन्हें आसानी से कर सकते हैं। Give an example of metal which is a liquid at room temperature. ठीक है, मेटल का नाम बताना है, मेटल का नाम बताना है जो कि किसमें लिक्विड रहता है रूम टेम्परेचर पर। तो आपके दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए कि भाई अभी हमने पढ़ा है क्या होगा, इसका आंसर मरकरी होगा। Can be easily cut with a knife, तो अभी आपने पढ़ा लास्ट पॉइंट में बताया गया कि सोडियम, लिथियम, पोटेशियम जिनकी डेंसिटी बहुत ही कम होती है, लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, उन्हें हम क्या कर सकते हैं, उन्हें हम ईजिली नाइफ से कट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सब आपके लिए क्वेश्चन है, आप इसे इन्हें आराम से करिएगा। NCERT में इनके आंसर भी हैं, आप अगर पढ़ेंगे तो आप ये आसानी से कर लेंगे। ठीक है, तो आगे बताया गया है you will learn about the chemical properties of metal and non metal in section three point two one one to three point two dot four. For this collect the samples of the following metals: aluminium, copper, iron, lead, magnesium, zinc and sodium. आगे देखते हैं what happens when metal are burn in air. क्या होगा अगर हम मेटल को एयर में बर्न कर दें, मतलब अगर हम उसको एयर के प्रेजेंस में बर्न कर दें तो क्या होगा। ठीक है, तो देखते क्या होगा। You have seen in activity three point eight that magnesium burns in air with a dazzling white flame. तो आपने एक्टिविटी थ्री पॉइंट एट में देखा है कि मैग्नीशियम कैसे बर्न होता है, डैजलिंग वाइट फ्लेम से। अगर आपने एक्टिविटी थ्री पॉइंट एट में नहीं भी देखा है तो आपने जो पहला वीडियो था केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उसका जो लेक्चर नंबर वन था, उसमें हम लोगों ने सबसे पहले यही डिस्कस किया था कि जब हम मैग्नीशियम को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करते हैं तो क्या प्रोड्यूस करता है, डैजलिंग वाइट फ्लेम ना, वहाँ पर हमने पढ़ा था। तो देखिए जो चैप्टर वन का कनेक्शन किससे है, चैप्टर थ्री से ना, तो ये सब चैप्टर आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। ठीक है, तो आगे देखते हैं do all metal react in the same manner. ठीक है, तो क्या सभी मेटल्स एक ही टाइप से रिएक्ट करते हैं, जो उनकी रिएक्टिविटी है विथ एयर वो सेम है कि नहीं है, तो देखते हैं। Let us check by the performing the following activities. Activity three point nine है। ठीक है, इसे आप परफॉर्म ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि इसके लिए आपको लैब होनी चाहिए, वहाँ पर सारे मेटल्स ईजिली अवेलेबल होते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर आगे देखते हैं almost all metals combine with oxygen to form metal oxide. जितने भी मेटल हैं, ऑलमोस्ट बताया गया है लगभग जितने भी मेटल हैं वो सारे क्या होते हैं, metals combine with oxygen, oxygen से रिएक्ट करने के बाद वो मेटल के ऑक्साइड को ही बनाते हैं। ठीक है, तो जैसे आपने पढ़ा होगा कि जब हमने Mg को रिएक्ट कराया था, Mg को रिएक्ट कराया था तो क्या मिला था, Mg को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट कराया था तो M G O मिला था ना, मेटल का ऑक्साइड। ठीक है, कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि जो रिएक्टेंट है उसे हम प्रोडक्ट में नहीं चेंज कर पा रहे हैं, जो रिएक्टेंट है उन्हें हम प्रोडक्ट में नहीं चेंज कर पा रहे हैं। तो देखिए मैंने आपको बताया था वहाँ पर, इसीलिए हमें टाइप्स ऑफ रिएक्शन के बारे में बताया गया था। ठीक है, और उसके बारे में आप डीपली। यहाँ पर एक पढ़ रहे हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या बताया गया, यहाँ पर आपको सीधा सीधा प्रॉपर्टी ही बता दी गई। क्या बता दी गई कि जब हम किसी भी मेटल को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट कराएंगे तो हमें क्या मिलेगा, मेटल का ऑक्साइड मिलेगा। क्या मिलेगा, मेटल का ऑक्साइड मिलेगा। तो आपके दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए कि जो मेटल का ऑक्साइड है कैसन किस नेचर का होता है, ये होता है बेसिक नेचर का। ये किस नेचर का होता है, ये बेसिक नेचर का होता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं। For example, when copper is heated in air, it combines with oxygen to form copper second oxide, a black oxide. ठीक है, तो कॉपर सेकंड ऑक्साइड का जो कलर होगा वो क्या होगा, ब्लैकिश, ब्लैक कलर का होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको रिएक्शन बताई गई है, जब टू सी यू को हम ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्ट कराएंगे तो हमें क्या मिलेगा, C U O two times C U O मिलेगा। सिमिलरली एल्यूमिनियम फॉर्म्स है एल्यूमिनियम ऑक्साइड। जब हम ए एल को रिएक्ट कराएंगे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में तो A L two O three मिलेगा, A L two O three मिलेगा। ठीक है, ये सब आपको पता होना चाहिए ना। आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है। आगे हमें बताया गया है कि recall from chapter second how copper oxide reacts with hydrochloric acid. Chapter second से हमें ये बात हमें रिकॉल करनी चाहिए कि कॉपर ऑक्साइड कैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्ट करेगा। ठीक है, तो कॉपर कॉपर ऑक्साइड किस नेचर का होगा आप बताइए, कमेंट सेक्शन में जाकर तुरंत बताइए। कॉपर ऑक्साइड मेटल का ऑक्साइड अभी बताया बेसिक नेचर का होगा, और हाइड्रोक्लोरिक एसिड है तो acid plus base salt and water की रिएक्शन होगी, तुरंत सॉल्ट बन जाना चाहिए ना। We have learn that metal oxide are basic in nature, but some metal oxide such as aluminium oxide, zinc oxide, ठीक है, और इसका एक एग्जांपल और है lead oxide shows both acidic as well as basic behaviour. ठीक है, as well as basic behaviour. Metal के ऑक्साइड जितने होते हैं वो बेसिक बिहेवियर के होते हैं, मेटल के ऑक्साइड क्या होते हैं, बेसिक इन नेचर होते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी मेटल हैं, कुछ ऐसे भी मेटल हैं जो दोनों फॉर्म्स को शो करते हैं, मतलब वो एसिडिक नेचर को भी शो करेंगे, वो बेसिक नेचर को भी शो करेंगे ना। ठीक है, जैसे aluminium oxide, zinc oxide, lead oxide shows both acidic as well as basic behavior. Such metal oxide which react with both acids as base to produce salt and water are known as amphoteric oxide. क्या बोलेंगे उन्हें? उन्हें बोलेंगे एम्फोटेरिक ऑक्साइड। उन्हें क्या बोलेंगे? उन्हें हम लोग बोलेंगे एम्फोटेरिक ऑक्साइड ना। समझ में आ जाना चाहिए एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होते हैं। Aluminium oxide react in the following manner with acid and bases. ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही अच्छी रिएक्शन बताई गई। बहुत ही अच्छी रिएक्शन क्या बताई गई कि आप कंफ्यूज ना हो। एक बार हमने A L two O three को एच सी एल दो जो कि एसिड है उससे रिएक्ट करा दिया, और एक बार A L two O three को जो एन ए ओ एच है जो कि एक स्ट्रॉन्ग बेस है उससे रिएक्ट करा दिया, तो हमें प्रोडक्ट क्या मिले। जब हमने A L two O three को एच सी एल से रिएक्ट कराया तो हमें मिला A L C L three, और जब हमें plus H two O मिला, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर जो A L two O three है ये किस नेचर का है, ये यहाँ पर बेसिक नेचर को शो कर रहा है ना, बेसिक नेचर को शो कर रहा है, जिसके कारण जो एसिड और बेस मिलकर सॉल्ट एंड वाटर को बना रहे हैं, ठीक है। उसके बाद फिर जो ये हमें A L two O three बताया गया, जो ये हमें A L two O three बताया गया, अगर हमने इसे यहाँ पर बेस ले लिया है, एन ए ओ एच को हमने पहले से ही बेस ले लिया, तो ये पक्का ये पक्का क्या शो करेगा, ये पक्का एसिडिक नेचर को शो करेगा। ये क्या शो करेगा, ये एसिडिक नेचर को शो करेगा, ठीक है। तो आगे देखते हैं, most metal oxide are soluble in water but some of they dissolve in water to form alkalis. बताया गया है कि जितने मेटल ऑक्साइड होते हैं, most of metal oxide are insoluble in water. क्या होते हैं वो वाटर में घुलेंगे नहीं, अघुलनशील होते हैं। लेकिन लेकिन कुछ ऐसे भी मेटल हैं जो कि वाटर में डिसॉल्व होके वाटर में डिसॉल्व होके क्या बना देंगे, एल्कलीज बना देंगे, एल्कलीज बना देंगे। तुरंत दिमाग में आ जाना चाहिए एल्कलीज क्या होते हैं, water soluble bases are called alkalis. Sodium oxide and potassium oxide dissolve in water to produce alkalis as follows, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए एक फिर से क्वेश्चन बन के तैयार हो गया कि आप दो ऐसे मेटल का नाम बताइए, दो ऐसे मेटल का नाम बताइए जो कि वाटर के साथ रिएक्ट करने के बाद, वाटर के प्रेजेंस में रिएक्ट करने के बाद क्या बना दें, एल्कली बना दें, एल्कली बना दें, वाटर सॉल्युबल बेसिस को बना दें। आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है हमें। आगे हमें बताया गया है कि we have observed in activity three point nine that all metals do not react with oxygen at same rate. आगे हमें ये बताया गया है कि जित जो सारे मेटल्स होते हैं वो एक तरह से ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं करेंगे, सेम रेट पर नहीं रिएक्ट करेंगे, ठीक है। मतलब जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो डिफरेंट होगा, वो वेरी करेगा हर मेटल में। मतलब अगर एक बार हमने सोडियम को ले लिया और उसी जगह हमने एक बार जिंक को ले लिया, ठीक है, तो जो रिएक्टिविटी सीरीज है उसमें क्या है, उसमें जो सोडियम है वो ऊपर आता है, तो सोडियम ज़्यादा तेज़ी से रिएक्ट करेगा, जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो ज़्यादा तेज़ होगा। किस केस में, सोडियम के केस में, ठीक है। तो आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है, different metals show different reactivities towards oxygen, ठीक है। Metal such as potassium and sodium react vigorously that they catches fire if kept in open. तो जो मेटल्स होते हैं, जो सोडियम होता है, जो पोटेशियम होता है, ये इतने विगोरसली ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं कि अगर इन्हें हम ओपन ऐसे रख दें तो ये जैसे एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएंगे, जैसे ही एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएंगे तुरंत ही क्या पकड़ लेगा, आग पकड़ लेगी, फायर, it catches fire, ठीक है। Hence to protect them and to prevent accident accidental fires they are kept immersed in kerosene oil, ठीक है। तो फिर यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, जो कि एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन और बहुत ही एक छोटे लेवल का क्वेश्चन है कि why we immerse Sodium and potassium in kerosene oil. ठीक है, तो to prevent their reaction with atmospheric oxygen so that they are kept in kerosene oil. छोटा सा answer, at ordinary temperature the surface of metal such as magnesium, aluminium, zinc, lead etcetera are covered with a thin layer of oxide. ठीक है, तो हमें बताया गया कि अगर हम ऑर्डिनरी क्या करेंगे, अगर हम इन मेटल्स को जैसे मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक, लेड को अगर रख देते हैं तो ये किस लेयर से कवर्ड हो जाती है, ये ऑक्साइड की लेयर से कवर्ड हो जाती है ना। ठीक है, the protective oxide layer prevent the metal from further oxidation. जो ये इनके ऊपर की जो लेयर है ये इनके इन्हें किस चीज़ से प्रिवेंट करती है, इन पर जो ऑक्सीडेशन की रिएक्शन होती है, ऑक्सीडेशन की रिएक्शन मतलब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन ना, उस पर और ऑक्सीजन नहीं ऐड हो पाएगा। ठीक है, तो आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है। Iron does not burn on heating but iron filings burn vigorously when sprinkled in the flame of burner. हमें बताया गया कि जो आयरन है, जो आयरन है प्योर आयरन बर्न नहीं होगा चाहे आप उसे जितना भी हीट कर दें, लेकिन आयरन फिलिंग्स, अगर आयरन फिलिंग्स क्या होती हैं, आयरन फिलिंग्स आपको पता होगा कि जो कील, जिसे हम लोग कील बोलते हैं, कीले बोलते हैं ना, पता होगा आप लोगों को, आप लोग अच्छे से जानते होंगे, वो बहुत ही तेज़ी से रिएक्ट करती हैं किसकी, जब हम बर्नर के ऊपर ले जाते हैं, बर्नर की फ्लेम के ऊपर ले जाते हैं। ठीक है, क्योंकि वहाँ ऑक्सीजन की प्रेजेंस है तभी बर्नर जल रहा है, इसी के कारण वो बहुत ही तेज़ी बहुत ही तेज़ी रिएक्ट कर जाता है और जलने लगता है। Copper does not burn, copper जो होता है वो जलता नहीं, but the hot metal is coated with the black coloured copper of second oxide. ठीक है, तो अभी हमने पढ़ा जब कॉपर किसके प्रेजेंस में, जब कॉपर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्ट करता है, जब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्ट करता है तो सी यू ओ बनाता है, जो कि कॉपर सेकेंड ऑक्साइड होता है ना, जो कॉपर सेकेंड ऑक्साइड होता है, जिसके कारण जिसके कारण हमें बताया copper does not burn, copper जलता नहीं है। लेकिन अगर वही हमने कॉपर सेकंड ऑक्साइड ले लिया, वही हमने कॉपर सेकंड ऑक्साइड ले लिया तो वो क्या होता है, वो जलने लगता है। क्यों जलने लगता है? क्योंकि भाई यहाँ पर पहले से ही ऑक्सीजन क्या है, प्रेजेंस है, ऑक्सीजन पहले से ही यहाँ पर प्रेजेंस है। ठीक है, तो आगे देखते हैं, आगे हम लोगों को क्या बताया गया है। Silver and gold do not react with oxygen even at high temperature. जो सिल्वर और गोल्ड होती है वो ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं करती है इवन एट हाई टेम्परेचर। ठीक है, उसके बाद फिर हमें यहाँ पर एक बॉक्स बना हुआ है, इस बॉक्स में देखते हैं क्या बताया गया। Do you know, क्या आप जानते हैं? तो भाई अभी तक तो नहीं जानते थे, आज अभी जान लेते हैं। ठीक है, anodising is a process of forming a thick layer of aluminium. ठीक है, एनोडाइजिंग कैसी प्रॉपर्टी है? एनोडाइजिंग अगर हम किसी एल्यूमिनियम आर्टिकल को लेते हैं तो उसके ऊपर थिक ऑक्साइड लेयर की जो फॉर्मेशन की जो प्रोसेस होती है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं एनोडाइजिंग। उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं anodizing. Aluminium develops a thin oxide layer when exposed to air. Aluminium को अगर हम ऐसे एक्सपोज कर दें, ऐसे छोड़ दें एयर में, तो वो क्या होता है, वो थिन ऑक्साइड लेयर का फॉर्मेशन कर देता है। This aluminium oxide coats makes it resistant resistant for further corrosion, और ये फर्दर कोरोजन को प्रिवेंट करता है, रेजिस्ट करता है, रोक के रखता है। The resistance can be improved further by making the oxide layer thicker. ठीक है, मान लीजिए कोई मेटल है, उसमें जो मान लीजिए कोई मेटल है उसकी लेयर पहले इतनी थी, उस पर हमने थिन ऑक्साइड की लेयर लगा दी ना, उस पर थिन ऑक्साइड की लेयर लग गई। ठीक है, तो वो मान लीजिए थोड़ी और मोटी हो गई ना। उसके बाद फिर कह रहे हैं कि अगर ये थोड़ी सी और मोटी हो जाए, अगर क्या हो जाए, अगर ये थोड़ी सी और मोटी हो जाए तो जो इसका फर्दर कोरोजन है, जो इसका फर्दर कोरोजन है वो क्या हो, और ज़्यादा प्रिवेंट हो जाए ना, और ज़्यादा क्या हो जाए, और ज़्यादा प्रिवेंट हो जाए। ठीक है, कलर चेंज करते हैं। The resistance can be improved further by making the oxide layer thicker during anodizing. Anodizing एक प्रोसेस होती है जिसमें क्या होता है, a clean aluminium article is made at anode. Anode पर हम लोग क्या लेते हैं, एनोड पर हम लोग एक क्लीन एल्यूमिनियम आर्टिकल को लेते हैं and is electrolysed with dilute sulphuric acid. ठीक है, तो यहाँ पर आपको एनोडाइजिंग की प्रोसेस तुरंत ही याद कर लेनी है। इसमें क्या बताया गया है, during anodizing a clean aluminium article, a clean aluminium article is made at cathode is made at anode sorry and is electrolysed with dilute sulphuric acid. ठीक है, dilute sulphuric acid, the oxygen gas evolved at the anode react with the aluminium to make a thicker protective oxide layer. This oxide layer prevents be dyed easily to give aluminium article an attractive finish. ठीक है, तो ये ये एनोडाइजिंग के बारे में बताया गया है, आप इसे अच्छे से याद कर लीजिए। ठीक है, इसमें क्या बताया गया है, इसमें फिर से एक बार बताने की कोशिश करता हूँ। एनोडाइजिंग एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें हम एल्यूमिनियम के ऊपर एक थिक ऑक्साइड लेयर की फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर हमें बताया गया कि हम एक प्योर एल्यूमिनियम को एक बार क्लीन एल्यूमिनियम आर्टिकल को एनोड पर ले लेते हैं। ठीक है, उसके बाद H two S O four की प्रेजेंस में हम इसे इलेक्ट्रोलाइज करते हैं। उसके बाद फिर ऑक्सीजन गैस इवॉल्व होती है और ऑक्सीजन गैस कहाँ पर, एनोड पर जाती है। ऑक्सीजन गैस पर क्या साइन होता है, ऑक्सीजन गैस पर माइनस साइन होता है ना। ऑक्सीजन गैस पर कैसे साइन होता है, ऑक्सीजन गैस पर माइनस साइन होता है। ठीक है, जब ऑक्सीजन गैस के ऊपर माइनस साइन होता है, ऑक्सीजन गैस के ऊपर माइनस साइन होता है और ये किस तरफ जाती है, ये एनोड की तरफ जाती है, ये जाती है एनोड की साइड। एनोड पर क्या होता है, एनोड पर होता है प्लस। ठीक है, तो प्लस और माइनस आपस में क्या करते हैं, आपस में अट्रैक्ट कर लेते हैं। ठीक है, ये सब तो कॉमन सी चीज़ें हैं, ये सब तो आपको ज़रूर ही पता होगा ना।
उसके बाद फिर क्या होता है, एनोड साइड ही हमने क्या लिया था, प्योर एल्यूमिनियम को लिया था, और प्योर एल्यूमिनियम के ऊपर जब ऑक्सीजन को लग गई, मतलब उस पर ऑक्सीजन ऐड हो गई ना, ऐड तो उसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन हो गया, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन हो गया। और यही तो हम लोग चाहते थे कि उसकी लेयर जो है, उसकी जो लेयर है वो किसी तरह ठीक हो जाए। ठीक है, तो आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है। After performing activity three point nine you must have observe that sodium is the most reactive of the samples of metal taken here. ठीक है, तो अभी तक आपको ये पता हो जाना चाहिए कि activity three activity three point nine तक कि क्या जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है वो कौन सा है, वो सोडियम है। ठीक है, अभी तक हमने इतनी एक्टिविटी परफॉर्म कर ली है। The reaction of magnesium is less vigorous implying that is not as reactive as sodium. ठीक है, जो रिएक्टिविटी मैग्नीशियम की है वो कम है किसके कंपैरिजन में, सोडियम के कंपैरिजन में। But burning in oxygen does not help us to decide about the reactivity of zinc, iron, copper और लेड। लेकिन लेकिन जो बर्निंग होती है जो बर्निंग होती है ये किसी मेटल की रिएक्टिविटी को डिसाइड नहीं कर सकता है। ठीक है, let us see some more reactions to arrive at conclusion about the order of reactivity. ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग और कंक्लूजन को ऑब्टेन करते हैं जिससे हम ये बता सके जिससे हम लोग ये बता सके कि मेटल्स की रिएक्टिविटी किस बेसिस पर डिपेंड होती है। What happens when metal react with water? तो क्या होगा भाई अगर कोई मेटल रिएक्ट कर जाए वाटर से। मान लीजिए हमने सोडियम को लिया, सोडियम को किस में डाल दिया, वाटर में डाल दिया। कभी गलती से भी मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है क्या होगा, आप अभी जान लीजिए क्या होने हो जाएगा। ठीक है, आगे बताया गया है metals react with water to produce metal oxide and hydrogen gas. तुरंत याद कर लीजिए, तुरंत ही याद कर लीजिए, इसमें क्या बताया गया है, metal react with water to produce metal oxide. Metal water के साथ रिएक्ट करने के बाद क्या बनाएंगे, metal oxide and hydrogen gas. Metals react with water to produce metal oxide and hydrogen gas. ठीक है, उसके बाद जो आपको मेटल ऑक्साइड मिलेगा वो क्या किस नेचर का होगा, सॉल्युबल होगा। और जितने भी मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं। ठीक है, लेकिन अभी हमने क्या डिस्कस किया, अभी हमने डिस्कस किया amphoteric oxide, aluminium oxide, zinc oxide और लेड ऑक्साइड किस नेचर के होते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड के होते हैं। मतलब ये समय आने पर एसिडिक और समय आने पर बेसिक दोनों प्रॉपर्टीज़ को शो करता है। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो तुरंत ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, कम से कम फिफ्टी लाइक्स तो ज़रूर ही होनी चाहिए। ठीक है, फिफ्टी लाइक, हाँ कम से कम फिफ्टी लाइक होनी चाहिए। ठीक है, आगे देखते हैं क्या बताया गया है। But all metal do not react with water, लेकिन कुछ ऐसी भी मेटल हैं जो वाटर से रिएक्ट नहीं करती हैं। एक लाइन मिस हो गई है। Metal oxide that are soluble in water dissolve in it to further. ठीक है, बताया गया है कि कुछ हमने मान लीजिए कोई मेटल है उसे वाटर में डाला तो क्या बनाएगा, metal oxide and hydrogen gas. अगर अगर उस मेटल के ऑक्साइड को पॉसिबल है कि वो और ज़्यादा डिसॉल्व हो जाए तो क्या बना देगा, वो बना देगा मेटल हाइड्रोक्साइड। ठीक है, उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि कुछ मेटल ऐसी भी होती हैं जो वाटर से रिएक्ट ही नहीं करेंगी। कौन कौन सी मेटल होती हैं मेटल, उसके बाद फिर देखते हैं, अभी देखते हैं कौन कौन सी मेटल होती है। पहले हम लोग इस स्टैंडर्ड फॉर्म को देख लेते हैं। Metal plus water, metal oxide plus hydrogen, metal oxide plus water, metal hydroxide. तुरंत याद कर लीजिए, ज़्यादा समय न लगाइए, तुरंत ही याद कर लीजिए, जैसे ही देखा तुरंत याद होना हो जाना चाहिए। Metals like potassium and sodium react violently with cold water. उसके बाद फिर आपको बताया गया कि जो पोटेशियम है और सोडियम है रिएक्ट करता है कैसे, violently with cold water. In case of sodium and potassium the reaction is so violent and exothermic that is evolved hydrogen gas immediately catches fire. ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये पता हो जाना चाहिए कि जो सोडियम और पोटेशियम है ये वाटर से रिएक्ट करने के बाद तुरंत क्या कर लेते हैं, फायर को क्यों कैच कर लेते हैं, क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस, क्योंकि जो प्रोसेस होती है ये बहुत ही ज़्यादा वायलेंट होती है, बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है, और जो इवॉल्व हाइड्रोजन गैस है, जो इवॉल्व हाइड्रोजन गैस है ये तुरंत क्या कर लेती है, तुरंत फायर को कैच कर लेती है। ठीक है, तो क्या आपको पता है कि जो हाइड्रोजन गैस है, जो हाइड्रोजन गैस है ये बहुत ही जल्दी जलती है, बहुत ही अच्छी बर्निंग का सोर्स है, कंबस्जन इसका बहुत ही जल्दी होता है। अगर नहीं पता था तो कमेंट करके बता दीजिए कि मुझे ये नहीं पता था, ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ पर एक नया फैक्ट मालूम प, पता चला। ठीक है, आगे देखते हैं, आगे क्या बताया गया है कि metals like potassium and sodium, ठीक है, डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। उसके बाद आपको रिएक्शन बताया गया है कि potassium plus H two O gives K O H, potassium hydroxide, ठीक है, N A plus H two O, N A O H plus H two plus heat energy. The reaction of calcium with water is less violent. उसके बाद आपको बताया गया जो कैल्शियम की रिएक्शन है, ठीक है, ये सब जो कहानी हम लोग पढ़ रहे हैं ये अभी आपको लगेगा इम्पोर्टेंट नहीं है, अभी तो आपको ये बहुत बोरिंग लगेगा ना, लेकिन जब हम इनके क्वेश्चन सॉल्व करने लगेंगे जहाँ पर बहुत से बड़े बड़े क्वेश्चन आपको मिलेंगे ना, वहाँ पर यही छोटे छोटे हिंट रहेंगे। ठीक है, बता दिया जाएगा कोई मेटल ए है जिसके आपको कोई ऐसी प्रॉपर्टी बता दी जाएगी कि जो उसकी प्रॉपर्टी, जैसे आपको बता दिया गया, मान लीजिए कि वो जब हम उसे वाटर से रिएक्ट कराएंगे तो वो क्या होगी, वो इवॉल्व हाइड्रोजन गैस को करेगा और वो जो इवॉल्व हाइड्रोजन गैस होगी वो तुरंत ही फायर को कैच कर लेगी। तो बस आपको इतना छोटा सा हिंट दिया जाएगा और वहाँ पर आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि ऐसा कौन सा मेटल है ना, तो इसलिए सब आपको बताया गया है, नहीं वहाँ यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा इसका इंपॉर्टेंस है नहीं। ठीक है, आगे बताया गया the reaction of calcium with water is water is less violent, the heat evolved is not sufficient for the hydrogen to catch fire. ठीक है, उसके बाद आपको बताया गया जो कैल्शियम के साथ वाटर की रिएक्शन होती है वो कैसी होती है, लेस वायलेंट होती है, due to which the heat evolved is not sufficient for the hydrogen to catch fire. इसीलिए जो हाइड्रोजन गैस होती है, जो हाइड्रोजन गैस होती है ये इतनी सफिशिएंट नहीं होती है कि क्या हो जाए, फायर को कैच कर ली। आगे देखते हैं, calcium start floating Floating because the bubbles of hydrogen gas formed stick on the surface of metal. उसके बाद फिर हमें बताया गया कि जो ये हमें कैल्शियम मिला, जो हमें कैल्शियम मिला वो क्या होगा, वो जो वाटर की सरफेस है और उस पर क्या होने लगेगा, फ्लोट होने लगेगा। क्यों फ्लोट होने लगेगा? क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस के बबल्स हैं वो उस पर स्टिक हो जाएंगे। Magnesium does not react with cold water. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनकर तैयार हो गया कि मैग्नीशियम क्या कोल्ड वाटर से रिएक्ट करता है। ठीक है, magnesium does not react with cold water. Magnesium cold water से ही रिएक्ट नहीं करेगा। चाहे मैग्नीशियम को लीजिए और कोल्ड वाटर में ऐसे डाल दीजिए, कुछ होगा ही नहीं ना। It reacts with hot water to form magnesium hydroxide. ठीक है, तो मान लीजिए यहाँ पर आपके लिए एक क्वेश्चन बन सकता है कि name the metal which does not react with cold water but react with hot water to form its hydroxide या respective hydroxide and hydrogen gas. तो इसका आंसर क्या होगा, मैग्नीशियम होगा। It also starts floating due to the bubbles of hydrogen gas sticking on its surface. Same reason, कैसा वाला, कैल्शियम वाला। Metals like aluminium, iron and zinc do not react either with cold और हॉट वाटर। उसके बाद आपको बताया गया कि जो मेटल्स हैं एल्यूमिनियम, आयरन, जिंक, ये किससे रिएक्ट ही नहीं करेंगे, ये ना ही कोल्ड वाटर से रिएक्ट करेंगे ना ही हॉट वाटर से रिएक्ट करेंगे, but they react with steam, steam से रिएक्ट करेंगे to form the metal oxide and hydrogen gas. ठीक है, उसके बाद फिर आपको बताया गया कि जब हमने एल्यूमिनियम को रिएक्ट कराया किससे, एच टू ओ से, तो हमें क्या मिला, A L two O three plus H two gas. ये ये दोनों रिएक्शन आप मान के चलिए कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं, बहुत ज़्यादा क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तुरंत याद कर लीजिए, ज़्यादा समय न लगाइए। ठीक है, तुरंत ही याद हो जानी चाहिए रिएक्शन। रिएक्शन याद करना तो अब एकदम आसान लगना चाहिए, क्योंकि मैं आपको हर चीज़ बहुत ही ज़्यादा डीप में बता रहा हूँ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही कर लीजिए। आपके घर में जितने फ़ोन हैं सबसे सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, what happens when metal react with acid. ठीक है, यहाँ पर एक पॉइंट छूट गया। Metal such as lead, copper, silver and gold do not react with water at all. ठीक है, उसके बाद ये आपको एक बताया गया कि मेटल्स जैसे lead, copper, silver and gold ये रिएक्ट ही नहीं करेंगे वाटर से। ठीक है, ना वाटर से, ना हॉट वाटर से, ना कोल्ड वाटर से, ना स्टीम से, किसी से रिएक्ट नहीं करेंगे। ठीक है, तो आगे देखते हैं क्या बताया गया। What happens when metals react with acid. क्या होगा अगर कोई मेटल एसिड के साथ रिएक्ट कर जाए। You have already learn that the metals react with acid to give a salt and hydrogen gas. तो हमने ये कॉन्सेप्ट, जो ये कॉन्सेप्ट है, इसे किस चैप्टर में, इसे हमने सेकंड चैप्टर में ही डिस्कस कर लिया है। इसे हमने क्या किया है, इसे हमने सेकंड चैप्टर में ही डिस्कस कर लिया है कि जब कोई एसिड मेटल से रिएक्ट करेगा तो acid plus metal salt and hydrogen gas मिलने वाला है ना। ये सब तो हमें पता ही है, ये सब तो बहुत आसान चीज़ें बता रहे हैं। मेटल प्लस डाइल्यूट एसिड क्या बनेगा, metal plus dilute acid salt and hydrogen gas, dilute acid. ठीक है, डाइल्यूट क्यों लिखा है? डाइल्यूट यहाँ पर इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि कुछ ऐसे एसिड होते हैं कुछ ऐसे एसिड होते हैं जो कि स्ट्रांग होते हैं, वो हाइड्रोजन गैस को इवॉल्व नहीं करते हैं। ठीक है, अभी आपको पता चलेगा। But do all metals react in the same manner, let us find out. कह बताया गया कि क्या सारे मेटल सेम मैनर में रिएक्ट करेंगे, तो आइए भाई देख लेते हैं। एक्टिविटी बताई गई है, write equation for the reaction of magnesium, aluminium, zinc and iron with the dilute hydrochloric acid. ठीक है, ये वीडियो ख़त्म होने के बाद जो ये आपको बताया गया इस रिएक्शन को, किसको, इन सभी की रिएक्शन को, मैग्नीशियम को, एल्यूमिनियम को, जिंक को, आयरन को आपको डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करके जो उसका आंसर आएगा उसे आपको कमेंट करना है। लाइव क्लास ख़त्म होने के बाद कमेंट कमेंट आपके आ नहीं रहे, ज़्यादा कमेंट आ नहीं रहे, सिर्फ कुछ ही बच्चे लग रहा पढ़ रहे हैं। ठीक है, कमेंट करते रहिए। Hydrogen gas is not evolve. अगर बोर बोर लगने लगता है तो बताइए, इसीलिए मैं बीच बीच में थोड़ी ऐसी बातें कर देता हूँ जिससे आपको बोर ना लगे ना। और फिर केमिस्ट्री है, अच्छे से मज़ा लेकर पढ़िए, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। Hydrogen gas is not evolve when a metal react with nitric acid. क्या बता दिया गया भाई, हाइड्रोजन गैस ही नहीं निकलती है जब कोई मेटल किससे रिएक्ट करेगा, नाइट्रिक एसिड। नाइट्रिक एसिड, तुरंत दिमाग में फार्मूला आ जाना चाहिए, नाइट्रिक एसिड का फार्मूला बताइए, कमेंट करके बताइए, तब तक मैं लिख रहा हूँ। एच एन ओ थ्री होगा, ठीक है, एच एन ओ थ्री होगा ना, H N O three nitric acid का फार्मूला होगा। Hydrogen gas is not evolve when a metal react with nitric acid, it it is because H N O three is a strong oxidizing agent. क्या है, बहुत ही ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। It oxidizes H two O to produce water. Oxidizing मतलब ऑक्सीडाइज कर देगा, मतलब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन कर देगा ना। तो जब एच टू में हमने ऑक्सीजन को ऐड कर दिया तो हमें क्या मिल गया, एच टू ओ मिल गया। इसीलिए हमें बताया कि it oxidizes the H two produce to water, water में कर देता है, and itself get reduce to any other nitrogen oxide जैसे N two O, N O, N O two. But magnesium, M G and manganese, ठीक है, यहाँ पर आपको फिर से एक बढ़िया सा क्वेश्चन मिल गया कि but magnesium and manganese M N जो है वो कैसे वो रिएक्ट कर जाते हैं very dilute H N O three to evolve hydrogen gas. ठीक है, तो आगे क्या बताया गया है, You must have observed in activity three point one one that the rate of the formation of bubble was the fastest in the case of magnesium. The reaction was also the most exothermic in this case. ठीक है, the reactivity decrease in the order M G, A L, zinc, F E. ठीक है, तो वो एक्टिविटी है, जब आप उन्हें परफॉर्म करेंगे तो पता चलेगा जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो डिक्रीज़ हो जाता है, जो बबल्स का फॉर्मेशन है वो डिक्रीज़ हो जाता है। कैसे डिक्रीज़ हो जाता है, जब आपने जब आपने एम जी से मतलब नीचे मेटल जाते हैं, पहले एम जी था, फिर ए एल था, फिर जिंक था, फिर एफ ई था। ठीक है, तो जो जो फॉर्मेशन है, जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है वो क्या है, जो रेट ऑफ एक्सोथर्मिक है, जो हीट का इवोल्यूशन है वो कम होता चला जा रहा है।
क्या पता है आपको एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है? पहले ही चैप्टर में डिस्कस किया था, अगर पता है तो तुरंत कमेंट करिए, ठीक है, तुरंत कमेंट करिए, कमेंट में आ जाना चाहिए। In the case of copper no bubbles were seen, copper के केस में कोई बबल्स ही नहीं उठा भाई। The temperature also remain unchange, और टेम्परेचर में भी कोई वेरिएशन नहीं हुआ। This shows that copper does not react even with very dilute H C L, ठीक है। उसके बाद फिर हमें बताया गया जो कॉपर है वो एच सी एल से रिएक्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद फिर हमें बताया गया एक्वारीजिया के बारे में। Aqua regia Latin for royal water, जो एक्वारीजिया जो टर्म है ये कैसा है, ये लैटिन वर्ड है जिसका क्या मतलब होता है, रॉयल वाटर ना। रॉयल पता होना तो आपको पता होना चाहिए कि रॉयल क्या होता है। जैसे रॉयल फी रॉयल इनफील्ड बुलेट होती है ना, आपको पता होगा रॉयल कहते हैं हम रॉयल फैमिली को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो उस पर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। Is a freshly prepared mixture of concentrated hydrochloric acid and concentrated nitric acid in in the ratio three is to one. किस रेशियो में? Three is to one. तो भाई यहाँ पर एक बहुत बड़ी कन्फ्यूज़न है कि कैसे याद करें, क्या थ्री है क्या वन है। तो बस आप इतना याद कर लीजिए कि एच सी एल है, ठीक है, और उसके बाद क्या है, एच एन ओ थ्री है, ठीक है, एच सी एल है, एच एन ओ थ्री है। एच सी एल में एच सी एल में कितने वर्ड हैं? एच सी एल में तीन वर्ड है ना, तो बस तीन, थ्री is to one. आपको वन तो याद ही करना पड़ेगा और थ्री हमने बता दिया कि थ्री कैसे याद करें। जिस वर्ड में, जैसे एच सी एल में कितने वर्ड हैं, एच सी एल में तीन वर्ड है, तो इसमें क्या मतलब थ्री is to one, ठीक है। तो तुरंत दिमाग में ये सब आ जाना चाहिए, ये सब आपको ट्रिक से याद करें, किसी भी तरह याद करें, लेकिन इस बार आप बोर्ड एग्जाम में बैठने वाले हैं, ठीक है, तो वहाँ कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा बन जाती है ना, तो इसीलिए पहले से इस तरह से याद कर लें कि वहाँ हम भूलें ना। It can not dissolve tough neither neither of acid can do so alone. ये ऐसी प्रोसेस को कर सकता है जो कि कोई एसिड एलोन मतलब अकेले नहीं कर सकता। Aqua regia is a highly, यहाँ पर आ नहीं पाया है, ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ एक्वारीजिया क्या होता है। Aqua regia is a freshly prepared mixture of किस किसका किसका hydrochloric acid and hydrochloric nitric acid, ठीक है, concentrated sorry hydrochloric acid plus concentrated nitric acid in ratio three is to one. Three क्या होगा, एच सी एल होगा। क्यों थ्री होगा? क्योंकि एच सी एल तीन वर्ड आ गए, तीन ही होगा ना, थ्री is to one के रेशियो में होगा। उसके बाद फिर बताया गया है कि ये किसको डिसॉल्व कर सकता है, ये यहाँ तक कि जो प्लेटिनम है, जो प्लेटिनम है ये इसको भी डिसॉल्व कर सकता है। गोल्ड और प्लेटिनम जैसे मेटल्स को भी आपस में ये अपने में डिसॉल्व कर सकता है। और कोई ऐसा सब्सटेंस आज तक अभी यूनिवर्स में बना ही नहीं है जो गोल्ड और प्लेटिनम को खुद में डिसॉल्व कर सके। मतलब आप उसमें गोल्ड और प्लेटिनम को डाल दें तो वो डिसॉल्व हो जाए ना, ऐसा कोई सब्सटेंस ही नहीं बना है।
लेकिन ये एक बार ऐसी ही रिएक्शन हो रही थी और ये सब्सटेंस बन गया, उसके बाद देखा गया कि ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। लेकिन अब फिर आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ जाना चाहिए कि क्या अगर हम इसमें डायमंड को डाल दें, क्या करते हैं डायमंड को, डायमंड अभी तक का हार्डेस्ट सब्सटेंस नोन है ना, जितने सब्सटेंस हम जानते हैं उनमें से सबसे ज़्यादा हार्ड क्या है, डायमंड है। तो क्या होगा भाई अगर डायमंड को ही हम एक्वारीजिया में डाल दें, ठीक है। तो मैंने इसके बारे में पढ़ा और उसके बाद मैंने पाया कि अगर आप एक्वारीजिया में, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप एक्वारीजिया में डायमंड को डालते हैं, ठीक है, ये फैक्ट की बातें हैं, आपको पता होनी चाहिए। अगर आप एक्वारीजिया में डायमंड को डालते हैं तो जो डायमंड होगा जो डायमंड होगा उस पर कोई भी रिएक्शन नहीं होगी, मतलब उस पर कोई भी प्रभाव नहीं होगा। जैसे डायमंड डाले थे उसी तरह निकल आएंगे ना, क्योंकि डायमंड बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, उसका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। इसीलिए जो एक्वारीजिया का यूज़ है हम वो किस में करते हैं, गोल्ड, मान लीजिए जैसे कोई गोल्ड है और उसकी जो लेयर है वो ब्लैकिश हो गई है, वो किसी कारण मतलब साफ़ नहीं है, तो हम उसे क्या करते हैं, एक्वारीजिया से धुलवा देते हैं। अब लोग जाते हैं गोल्ड स्मिथ के पास और वो धुल देता है, लेकिन आपको इस बात को पता होना चाहिए कि जब वो उससे धुलता है तो उसकी कुछ लेयर हट जाती है, ठीक है। उस पर डिस्कशन नहीं करेंगे, टॉपिक से नहीं भटकेंगे। How do metals react with the solution of other metal salt, ठीक है। मेटल्स कैसे रिएक्ट करेंगे अगर हम अदर मेटल्स के सॉल्ट को ले लें, ठीक है, कुछ अदर मेटल्स के सॉल्ट को ले ले तो वो कैसे रिएक्ट करेंगी, ठीक है। एक्वारीजिया के बारे में समझ में आ गया? अगर समझ में आ गया तो कमेंट कर दीजिए कि हाँ मुझे समझ में आ गया, ठीक है। उसके बाद फिर आपको आगे क्या बताया गया, reactive metals can displace less reactive metals from their compounds in solution और मॉल्टन फॉर्म, ठीक है। आगे बताया गया कि जो लेस रिएक्टिव मेटल्स होते हैं, जो लेस रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो डिस्प्लेस हो जाते हैं किसके द्वारा, मोर रिएक्टिव मेटल्स, जो ज़्यादा ताकतवर होते हैं, जो ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो कम रिएक्टिव मेटल्स को क्या कर देते हैं, भगा देते हैं, डिस्प्लेस कर देते हैं, जो भी कहना वो कह दीजिए, ठीक है। आगे बताया गया है we have seen in the previous section that all metals are not equally reactive. We checked the reactivity of various metals with oxygen, water and acid, but all metals do not react with these reagents. So we were not able to pull all metal samples we had collected in decreasing order of their reactivity. Displ- displacement reaction studied in chapter one gives better evidence about the reactivity of metal. ठीक है, तो यहाँ पर हमें ये बताया गया कि देखिए भाई, हमने मेटल्स को ऑक्सीजन के भी साथ रिएक्ट करवा दिया, वाटर के साथ भी रिएक्ट करवा दिया, एसिड के साथ भी रिएक्ट करवा दिया, लेकिन अभी हम कुछ ऐसा कंक्लूजन ऑब्टेन नहीं कर पा रहे हैं जिससे हम ये बता सकें कि कौन सा मेटल किस तरह से रिएक्ट करेगा।
किस तरह से रिएक्ट करेगा। तो इसलिए इसलिए हमने किसको एज अ बेस माना है, हमने as a base displacement reaction को माना है। किसको बेस माना है? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को एज अ बेस माना है। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हमें ज़्यादा अच्छे से एविडेंस, प्रमाण देती है कि हम किसी भी मेटल के रिएक्टिविटी को कैसे डिसाइड करें। ठीक है, तो इसमें क्या बताया गया, इसमें हमें बताया गया metal A plus salt solution of B salt solution of A plus metal B। आप कोई एक मेटल ले लीजिए और एक कोई सॉल्ट सोल्यूशन ले लीजिए किसी भी सब्सटेंस का ना, आप किसी भी सब्सटेंस का सॉल्ट सोल्यूशन ले लीजिए, उसके बाद सॉल्ट सोल्यूशन ऑफ आपको ए मिल जाएगा प्लस मेटल ऑफ बी मिल जाएगा। समझते हैं कि एग्जाम्पल के थ्रू। ठीक है, मान लीजिए हमने मेटल क्या ले लिया, हमने मेटल ले लीजिए कॉपर ना, उसी के नीचे लिख रहे हैं, समझ में आ जाएगा आपको। उसके बाद फिर हमने ले लिया मान लीजिए Z N S O four ना, Z N S O four ले लिया। जब हमने इसे आपस में रिएक्ट कराया, जब हमने इसे आपस में रिएक्ट कराया तो क्या बनेगा, क्या बनेगा? ठीक है, अगर ये अगर ये कॉपर जिंक से ज़्यादा रिएक्टिव है तो तो ये C U S O four plus Z N बना देगा, नहीं तो ये रिएक्शन ही नहीं होगी। ठीक है, वो आपको पता होना चाहिए कि कैसा है। ठीक है, अगर ज़्यादा रिएक्टिव है तो हो जाएगा, नहीं है तो नहीं होगा। Which metal, copper और iron is more reactive according to your observation in activity three point one two. वही मैंने बताया, ठीक है, वही मैंने आपको बताया कि किस बेसिस पर हम ये कर देंगे कि वो ज़्यादा रिएक्टिव है या नहीं। ठीक है, यहाँ पर आपको फिर एक रिएक्टिविटी सीरीज़ प्रोवाइड कर दी गई। ठीक है, आपको क्या बता दिया गया, रिएक्टिविटी सीरीज़ के बारे में बता दिया गया। तो रिएक्टिविटी सीरीज़ क्या होती है, अगर आपने हमारी रिएक्टिविटी सीरीज़ का लेक्चर नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो को पहले देख लीजिए, क्योंकि वहाँ पर हमने हर एलिमेंट के सिंबल और रिएक्टिविटी सीरीज़ को ट्रिक से याद किया है। एक ऐसी ट्रिक हमने बना दी जिससे हमने उसे याद किया और बहुत ही आसानी से, बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि बहुत ही आसानी से हमने उसे याद कर लिया। ठीक है, तो आप भी उसे देखिए। इसमें हमें क्या बताया गया है, the reactivity series is a list of metals arranged in the order of their decreasing activities. Reactivity को ही हम क्या बोलते हैं, एक्टिविटी बोलते हैं। After performing displacement experiment activity one point nine and activity three point one two, ठीक है, the following series table three point two known as the reactivity और activity source has been developed. ठीक है, ये डेवलप कर दी गई। ठीक है, तो ये डेवलप कैसे की गई, ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को परफॉर्म किया गया और उसके बाद आपको बताया गया। ठीक है, तो अभी तक आपके सिलेबस में जो बताया गया है उसके हिसाब से आप ये मान लीजिए कि जो पोटेशियम है, जो पोटेशियम है ये क्या है, ये मोस्ट रिएक्टिव मेटल का दर्जा इसे दिया गया है, ये मोस्ट रिएक्टिव है। ठीक है, उसके बाद फिर उसके बाद फिर sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, ठीक है। हाइड्रोजन के ऊपर वाले जितने भी मेटल है ये ज़्यादा रिएक्टिव है ना, मतलब जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे उस तरह से रिएक्टिविटी बढ़ती जाएगी, ठीक है। ये हमने क्या बताया, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी बताया। और अगर हम डाउन साइड एरो बनाते हैं तो डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी बताते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर आगे क्या देखते हैं, आगे इसमें हमें बताया गया कि जो ए यू है, ए यू जो है, जो गोल्ड है, जो गोल्ड है ये कैसा है, लीस्ट रिएक्टिव मेटल्स। और मैं आपके नॉलेज के लिए बता देना चाहता हूँ, जो प्लेटिनम है जिसका सिंबल होता है पी टी, जिसका सिंबल होता है पी टी, उसकी जो रिएक्टिविटी है वो गोल्ड से भी ज़्यादा कम है, वो गोल्ड से भी नीचे आता है ना। सिर्फ नॉलेज के लिए बता दिया गया, ठीक है। वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि अब थोड़ा अगले वीडियो में डिस्कस कर लिया जाए, तो ठीक है, आपकी बात को हम लोग मानते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। अगर अभी तक आपने हमें UNACADMEY पर फॉलो नहीं किया है, ठीक है, तो अब हम आपको बता देते हैं कि UNACADMEY पर फॉलो करने का क्या प्रोसीजर रहेगा। अगर आप क्लास नाइन्थ के बच्चे हैं, अगर आप क्लास नाइन्थ के बच्चे को किसी को जानते हैं, आपका कोई भाई है, ठीक है, आप कहना चाहते हैं कि आप UNACADMEY पर भी पढ़ें, ठीक है, वो एक इंडिया का नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म बन चुका है। UNACADMEY क्या बन चुका है, इंडिया का नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म बन चुका है, ठीक है। तो आप प्ले स्टोर से UNACADMEY ऐप को ईज़िली डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद फिर वहाँ पर आपको एक ऊपर सर्च बार मिलेगा, ठीक है, वहाँ पर सर्च बार मिलेगा जिसमें आपको क्या सर्च करना है, जिसमें आपको सर्च करना है ADARSH BAJPAI ना, जिसमें आपको क्या सर्च करना है, ADARSH BAJPAI ना, और वहाँ पर फिर आपको प्रोफाइल मिल जाएगी और प्रोफाइल के नीचे लिखा रहेगा फॉलो। प्रोफाइल के नीचे क्या लिखा रहेगा, प्रोफाइल के नीचे लिखा रहेगा फॉलो, और आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और फॉलो कर लेंगे, ठीक है। अगर अभी तक अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो तुरंत ही इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में जिसमें हम लोग रिमेनिंग पार्ट को कंप्लीट करेंगे। And thanks everyone for watching such awesome lecture.